नमस्कार दोस्तों, Parishkar World में आप सभी का स्वागत है। और आज हम बात करेंगे हमारे संस्कृत के lecture थर्ड की, जिसमें आज जो टॉपिक हम लेने वाले हैं, जिस पर हम चर्चा करने वाले हैं, वह है उच्चारण स्थान और प्रयत्न। ये दोनों ही टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है और इससे बहुत सारे प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो थोड़ा सा हम देख लेते हैं कि इस टॉपिक को लेकर आपकी पिछली परीक्षाओं में ग्रेड फर्स्ट में और ग्रेड सेकंड में दोनों ही, मैंने पहले भी बात करी थी कि मैं वही कॉमन टॉपिक ले रही हूँ जो आपके फर्स्ट ग्रेड में भी है और सेकंड ग्रेड में भी है। तो दोनों में इस विषय को लेकर या मैं ये कहूँ कि पर्टिकुलर इस कॉन्सेप्ट को लेकर, इस विषय बिंदु को लेकर किस तरह से प्रश्न पूछे गए हैं, हम थोड़ा सा उस पर विचार कर लेते हैं, उसको देख लेते हैं। तो देखिए, सबसे पहले टीचर ग्रेड सेकंड 2013 में कैसे पूछा गया है कि संस्कृत वर्णमालायाः उच्चारण स्थानानि वर्तन्ते। सीधी सीधी संख्या यहाँ पर उच्चारण स्थलों की पूछी गई है। आंसर अभी हम नहीं करेंगे, अभी मैं सिर्फ आपको प्रश्न बता रही हूँ। ये सारे प्रश्न हम दोबारा लेंगे, लेकिन कब लेंगे? जब आप इस टॉपिक को पढ़ लेंगे। इस पूरे टॉपिक को पढ़ने के बाद आप खुद जब रेडी हो जाएंगे इसका आंसर देने के लिए कि yes I can do it, कि अब मैं इसका आंसर दे सकता हूं या दे सकती हूं, तब हम इसके आंसर्स को करेंगे। तो पहले हम थोड़ा सा टॉपिक को पढ़ेंगे। तो पहले प्रश्न देख लेते हैं। तवर्गस्य उच्चारण स्थानम अस्ति। अब यहाँ पर पर्टिकुलर एक वर्ग दिया गया है, तय वर्ग, और उसका उच्चारण स्थान यहाँ पर पूछा गया है। फिर 13 में ही प्रश्न है, विसर्गस्य उच्चारण स्थानम अस्ति। यहाँ पर विसर्ग का उच्चारण स्थान पूछा गया है दोस्तों। देखिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखितेषु वर्णेषु ईषत् स्पृष्टाः वर्णाः चेतव्या। अब यहाँ पर ये अभी तक बात करी थी उच्चारण स्थल की, अब यहाँ पर ईषत् स्पृष्ट जो कि हमारा क्या है, आभ्यंतर प्रयत्न है, उसकी यहाँ पर चर्चा की गई है। यानी प्रयत्न से किस तरह से प्रश्न पूछा गया वो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। इसके बाद टीचर ग्रेड सेकंड में 2016 में देखिए कैसे पूछा गया, वर्गानाम उच्चारण स्थानानाम च सुमेलनम कृत्वा समीचीनम समूहम चिनुत। यानी यहाँ पर आपको क्या दिए गए हैं, वर्ण दिए गए हैं और यहाँ पर उच्चारण स्थल दिए गए हैं और यहाँ पर आपको इनको मैच करना है। अगला हमारा प्रश्न है टीचर ग्रेड फर्स्ट से, ये अब तक हमने देखा था टीचर ग्रेड सेकंड से, और फर्स्ट में देखिए इस टॉपिक से किस तरह से प्रश्न पूछे गए हैं, थोड़ा सा हम देख लेते हैं। लघु सिद्धांत कौमुद्यानुसारेण आभ्यंतर प्रयत्न कतिधा भवति। यहाँ पर सीधा सीधा आभ्यंतर प्रयत्न कितने प्रकार का होता है यह पूछा गया है।
जब हम प्रयत्न पढ़ेंगे तब इसको बताएंगे डिटेल में। यण वर्णानाम उच्चारणम बाह्य प्रयत्नस्य नाम अस्ति। अब यहाँ पर यण एक जो है आपको वर्ण दे दिए हैं और यण में क्या आते हैं हम पहले पढ़ चुके हैं जब हमने वर्ण परिचय पढ़ा था। उन उच्चारण का यहाँ पर क्या पूछा गया बच्चों, बाह्य प्रयत्न पूछा गया है कि इनका बाह्य प्रयत्न कौन सा होता है। यानी एक प्रयत्न आपको यहाँ दिख रहा है और एक प्रयत्न आपको यहाँ दिख रहा है, दो तरह के प्रयत्न तो आपको यहाँ प्रश्नों में ही क्लियर हो गए हैं। आगे देखते हैं टीचर ग्रेड फर्स्ट में 2013 में कैसे पूछा गया है, स्वराणाम आभ्यंतर प्रयत्नम किम, कि स्वरों का आभ्यंतर प्रयत्न कौन सा होता है। यानी स्वरों का अगर होता है तो फिर व्यंजनों का भी होता होगा, या बिल्कुल स्वरों का अलग होता है और व्यंजनों का अलग होता है। तो यहाँ पर स्वरों का आभ्यंतर प्रयत्न पूछा गया है। नेक्स्ट प्रश्न क्या है, ईषत् विवृत प्रयत्नाः वर्णाः सन्ति, कि ईषत् विवृत है, ठीक है, यहाँ पर ये अगेन एक किसका नाम है, प्रयत्न का नाम है, उसमें कौन कौन से वर्ण आते हैं, यहाँ पर इस तरह से प्रश्न पूछा गया है। टीचर ग्रेड फर्स्ट 2013 में देखिए, वकारस्य उच्चारण स्थानम वर्तते, सीधा सीधा वकार का उच्चारण स्थल यहाँ पर पूछा गया है। ये देखिए दोस्तों, अभी हमने देखे कि इस तरह से उच्चारण स्थल और प्रयत्नों से जो है लेकर के प्रश्न पूछे गए हैं हमारे टीचर ग्रेड फर्स्ट में और सेकंड में। तो हम थोड़ा सा इस विषय पर प्रकाश डालते हैं, थोड़ी सी क्या कर लेते हैं, चर्चा कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम उच्चारण स्थान को जान लेते हैं। स्थानानि अष्ट। देखिए कहीं कहीं हो सकता है कि किसी किताब में 11 का उल्लेख हो या किसी किताब में 7 का उल्लेख हो, लेकिन स्पष्टतया जो हमारे संस्कृत में दिया गया है वर्णाभिव्यक्ति प्रदेश स्थानम। सबसे पहले जान लेते हैं कि स्थान किसको कहते हैं। ये जो उच्चारण स्थान हम पढ़ रहे हैं ये हम कहते किसको हैं। तो क्या कहा कि वर्णों का जिस स्थान से, यानी हमारे मुख के अंदर कुछ स्थान होते हैं और जिस स्थान से जो वर्ण बोला जाता है ना, देखो वर्णाना अभिव्यक्ति, यानी वर्णों की अभिव्यक्ति को प्रदर्शित करने वाला जो स्थान है, उच्चारण जहां से किया जाता है, उसको हम उच्चारण स्थान या उच्चारण स्थल कहते हैं। और ये कितने होते हैं? कंठ, तालु, मूर्धा, दंत, ओष्ठौ, नासिका, जिह्वा मूलम, उरश्चेति अष्टौ स्थानानि। ये 8 स्थान होते हैं। कंठ, तालु, मूर्धा, दंत, ओष्ठ, नासिका, जिह्वा मूल और उर, इस प्रकार से 8 स्थान यहाँ पर परिगणित किए गए हैं। देखिए अब थोड़ा सा हम जो हमारे उच्चारण स्थल है इसको यदि आप इस चार्ट से ढंग से समझ लेंगे तो आप कभी भी इसमें कंफ्यूज नहीं होंगे, है ना। देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं ए, क, ख, ग, घ, ग, ये आपका पूरा कौन सा वर्ग हो गया है, क वर्ग हो गया है, और एक क्या है यहाँ पर है।
इनकी अभिव्यक्ति कहाँ से होती है? देखिए एरो जा रहा है यहाँ पर, कंठ से, यानी हमारे यहाँ पर जो स्थित है बिल्कुल अंत में मुख के अंदर, उसको हम क्या कहते हैं? कंठ। आपको दिख रहा है कंठ, तो यहाँ से हम जिसको बोलते हैं, बोल के देखिए क अंदर से आवाज आएगी, क ख ग घ अंदर से आ रही है, बिल्कुल कंठ से यहाँ से आ रही है। तो इनका उच्चारण स्थल क्या होता है दोस्तों? कंठ होता है। अब कंठ से हम जैसे ही थोड़ा सा ऊपर चलते हैं, ये ऊपर वाली जो आपको दिखती है ना, ऐसे ये जो कठोर छत है, इसमें जो पीछे वाला भाग है उसको हम क्या कहते हैं? तालु। ये देखिए आपके ये जो चित्र है इससे आपको समझ में आ रहा होगा कि यहाँ पर एंड में ये कंठ है और इससे जब हम थोड़ा सा ऊपर चले तो क्या आएगी? तालु। तालु से किसको बोलेंगे? ई। देखिए ई आ गया यहाँ पर, और ये कौन सा वर्ग हो गया है आपका? च वर्ग हो गया, च छ ज झ य, और य और एक क्या है इसमें? श। ठीक है, तो इसका उच्चारण स्थल क्या है? तालु, ईचू यशा नाम तालु। अभी हम सूत्रों को भी पढ़ेंगे, अगर आपको सूत्र याद हो जाएंगे तो सारे उच्चारण स्थल आपको टिप्स पर आ जाएंगे। अगला है देखिए, जैसे हम तालु से थोड़ा सा और आगे चले, यहाँ पर हम आ गए हैं इस जगह, इसको हम क्या कहते हैं? मूर्धा। मूर्धा में कौन से आ गया आपके? ऋषि वाला, और आपका ये पूरा ट वर्ग हो गया, र और श, ऋतु रशा नाम मूर्धा। इसके बाद हम आए यहाँ पर दंत, ये जो इधर आगे के दांतों के पीछे का जो हिस्सा देखिए, आप बोल के देखिए त थ, जीभ कहाँ पर टच कर रही है? दांतों के पीछे वाले हिस्से पर, है ना, जस्ट ऊपर वाले जो दांत हैं उनके पीछे, त थ द ध न, है ना। तो यहाँ पर ये देखिए री, ये आपका पूरा त वर्ग हो गया है, ल और स, ये क्या हो गया आपका दंत से। और ओष्ठौ, प फ ब हो रहे, होठों का प्रयोग हो रहा है, इसको हम क्या बोलते हैं? ओष्ठ। ये प्रमुखतया ये हमारे मुख के अंदर स्थित है। कंठ, तालु, मूर्धा, दंत और ओष्ठ, इन सब का उच्चारण होता है। आगे चलते हैं हम। स्थानानि अष्ट, ये अभी हमने आपको बता दिए हैं, ये जो 8 होते हैं अभी अभी हमने पढ़ा, अब थोड़ा सा हम इसको और पढ़ते हैं। ये देखिए, अभी जिस चित्र के माध्यम से मैंने आपको जो चीज समझाई, अब हम इसको थोड़ा सा डीपली जान लेते हैं। देखिए कंठ, कंठ से किस किस का उच्चारण होता है, ये सूत्र है अकूह विसर्जनीय नाम कंठ। अब थोड़ा सा हम इस पर देखो चर्चा करते हैं। ये ए, अब यहाँ पर आप देख रहे हैं ए है, ये रहा, ठीक है। कु, ये हमने वर्णों में खूब अच्छे से पढ़ लिया था, कु चू टू तू पू, उदित वर्ण पढ़े थे। इसमें क्या है, उदित क्यों, ऊ की क्या हो जाती है, इत संज्ञा हो जाती है, तो क बच जाता है, इसलिए यहाँ पर क वर्ग हो जाएगा। तो ये पूरा इस कु से क्या संबंध है, क वर्ग का, ठीक है। अब बचा हमारे पास है, ये देखिए यहाँ पर है आ गया है, और एक हमारे पास क्या बचा, विसर्ग।
ठीक है दोस्तों, विसर्ग की बात हमने वर्णों में भी करी थी। देखिए खाली विसर्ग का उच्चारण स्थल पूछा जाए तो क्या आएगा? कंठ आएगा। ठीक है, ये बात मैंने आपको पहले भी बताई थी। यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा पीछे ले जाना चाहती हूँ। हमारे पिछले lecture में हमने पढ़ा था कि तत् तत् स्थान, विसर्ग की जब हमने उसकी व्याख्या करी थी तब हमने क्या पढ़ा था कि तत् तत् स्थान, एक ये शब्द पढ़ा था, कीवर्ड पढ़ा था। यानी विसर्ग को हम कहाँ से जानते हैं? जहाँ जिस जिस स्थान का वह वर्ण होगा, जो स्वर होगा। तो देखिए अगर खाली विसर्ग पूछा जाए तो कंठ हो जाएगा, लेकिन यदि क्या पूछा जाए, देखिए रामः, अब इसमें विसर्ग किसके आगे लग रहा है? मैं के आगे, और मैं में क्या है? तोड़िए, मैं में क्या है? ए है। तो यहां पर विसर्ग का उच्चारण स्थल क्या हो जाएगा? अब देखिए ए कहां पर आता है? ए इसमें आ रहा है ना, यहाँ पर आ रहा है ए, तो ए का उच्चारण स्थल क्या होता है? कंठ। तो यहाँ पर विसर्ग का उच्चारण स्थल भी क्या होगा? कंठ ही होगा। लेकिन यदि पूछ लिया जाए हरे, अब पूछा जाए कि विसर्ग का उच्चारण स्थल क्या है, तो क्या होगा? किसके आगे लगा है? री के आगे। और री किससे मिलकर बना है? र प्लस ई से। और ई का उच्चारण स्थल क्या है? तालु। तो यहां पर आने वाले विसर्ग का उच्चारण स्थल भी क्या होगा? तालु। इसलिए कहा गया तत् तत् स्थान। ठीक है, ऐसे ही चाहे भानु तो उसमें ऊ से हम समझेंगे। तो कहने का तात्पर्य यहाँ पर मेरा ये है कि अगर खाली विसर्ग का उच्चारण स्थल पूछा जाए तो कंठ आएगा, लेकिन पर्टिकुलर यदि कोई पद देकर आपसे पूछा जाए तब आपको यहाँ पर ये ध्यान रखने की जरूरत है कि विसर्ग किस पद के आगे यानी किस वर्ण के आगे लगा हुआ है और उस वर्ण में कौन सा स्वर छिपा हुआ है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। तालु ई और चू से क्या हो जाएगा? च वर्ग हो जाएगा। य और श, ई चू यशा नाम तालु। सूत्र में स्पष्ट है कि इन सब का उच्चारण स्थल क्या होता है? तालु होता है। अगला है रीटू रशा नाम मूर्धा। ये देखिए री हो गया, टू से ट वर्ग हो गया, र हो गया और श मूर्धन्य वाला। यहाँ पर ये देखिए एक श आपका यहाँ पर आ गया है, ठीक है, ये आपका मूर्धन्य आ गया है और ये आपका तालव्य आ गया है। अब अगला वाला ये देखिए इसमें है, ये दंत्य स हो जाएगा, ऋतु लसानाम दंतहा। तो इसमें री हो गया आपका, त वर्ग हो गया, ल हो गया और स दंत्य से। तो तीनों स जो हैं कौन कौन से? स दंत्य, श मूर्धन्य और श तालव्य। इन तीनों का ही उच्चारण स्थल क्या है दोस्तों? अलग अलग है।
ओष्ठ, ओष्ठ में क्या है? उपउब्दमान्यम ओष्ठौ और नासिका यमंगनम नासिका चय। अब देखिए उपदमानीय और जिह्वा मूल्य हमने वर्ण परिचय में पढ़ लिया था, आधे विसर्ग के समान होता है। अगर किसके पहले आएगा? के और ख और प और फ। यदि के और ख के पहले आधा विसर्ग होगा तो जिह्वा मूल्य कहलाएगा और प और फ से पहले होगा तो उपदमानीय कहलाएगा और इसका उच्चारण स्थल क्या होता है? ओष्ठ। और ये देखिए वर्गों का क्या है, प्रत्येक वर्ग का पांचवा वर्ण है, उसका उच्चारण स्थल क्या होता है? नासिका। चले हम आगे, कंठ तालु। कंठ तालु में क्या हो जाएगा? ये देखिए कंठ और तालु। अब तक हमने कंठ पढ़ा और तालु पढ़ा, अब यहाँ पे दोनों मिक्स हो गए। मिक्स क्यों हो गए? क्योंकि ए दई तो हो कंठ तालु, ए और आई। अब देखिए जो ये है किससे मिलकर बना है? ऐसे और इसे। गुण संधि आप सब जानते हैं, जानते हैं ना। तो ए का उच्चारण स्थल क्या होता है दोस्तों? कंठ। और ई का उच्चारण स्थल क्या होता है दोस्तों? तालु। और कंठ तालु को मिलकर क्या बन गया? यहाँ पर ये उच्चारण स्थान बन गया। तो ए दईतो कंठ तालु। और सेम स्थिति इसमें है, ओ दौतो कंठोष्टम। ओ ये किससे मिलकर बनेगा? ए और उ से। उ को हमने पढ़ा कि ओष्ठ होता है और ए का तो अभी हमने जाना ही है, कंठ है, तो क्या हो जाएगा? कंठोष्ठ। लेकिन ये जो वकारस्य खाली व जो है, इसका उच्चारण स्थल क्या होता है? दंतोष्ठ। इसको अलग से गिना जाता है, दंतोष्ठ, दंत और ओष्ठ। व बोल के देखिए, व, इसमें जीभ क्या कर रही है? पीछे दांतों को टच भी कर रही है और होठों का प्रयोग भी हो रहा है, इसलिए दंतोष्ठ व हो रहा है ना। ऐसे जिह्वा मूल्य अभी मैंने आपको बता दिया, क्या और कैसे पहले आधा विसर्ग। नासिका, नासिका अनुस्वारस्य, अनुस्वार का प्रयोग जब हम करते हैं वो किसके लिए? नासिका से होता है उसका। और औरस्य, औरस्य यानी उरह, ये तो सूत्र है आपका औरस्य और उर से। उर से देखिए ये कुछ वर्ण है जो है से जुड़े हुए हैं, मतलब जिन वर्णों के उच्चारण में एक हृदय से एक वो निकलती है, एक कंपन सा होता है, अंदर खिंचाव सा होता है। जैसा बोल के देखिए हृदय, बाह्य बोल के देखिए, हर उसमें आएगा आपका आहन्निक, यानी अंदर से हृदय के यहाँ से एक बल का प्रयोग होता है, एक श्वास से निकलती है और वर्ण पर वहां पर प्रभाव पड़ता है। तो यहाँ से जो शब्द, जो वर्ण बोले जाते हैं वह कहाँ से? उरह, उर से बोले जाते हैं, वो क्या कहलाते हैं? औरस्य। तो ये जो है इसको हम लोग चूंकि बहुत कम इनका प्रयोग किया जाता है, कम प्रयोग में लिए जाते हैं इसलिए, लेकिन ये एक इम्पॉर्टेंट उच्चारण स्थल है जो कि 8 की गिनती में शामिल होता है। ये सब चीजें तो क्या है, तो रिपीट है, इसलिए इनको हम शामिल नहीं करते हैं।
देखिए इसी को जो अभी हमने पढ़ा, इसको मैंने थोड़ा सा यहाँ पर और डिटेल, ये जो पहले क वर्ग लिखा था यहाँ पर उसको पूरा खोल दिया है, ये देखिए यहाँ पर, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर एक देखिए मजेदार बात है। मजेदार बात क्या है कि कितने वर्ण ऐसे हैं जिनके दो उच्चारण स्थल होते हैं। ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। देखिए इंपॉर्टेंट चीज देखिए आप इसको यहाँ पर ये देखिए, ये जो पांचवा वर्ण पढ़ा हमने, ये क वर्ग का, ये च वर्ग का, ये ट वर्ग का, ये त वर्ग का और ये प वर्ग का। अभी तो हमने पढ़ा था वहां पर, देखिए ये थोड़ा सा हम बैक चलते हैं, ये देखिए यमंगणम नासिका च, यानी नासिका से तो इनका उच्चारण हो ही रहा है। तो एक तो क्या हो गया, उच्चारण स्थल इनका ये हो गया है ना, और एक क्या हो गया है, कंठ भी हो गया है, तालु भी हो गया है, मूर्धा भी, यानी इसके कितने उच्चारण स्थल हो गए, दो। दो कैसे, एक कंठ हो गया और एक नासिका हो गया। नासिका तो एक सबका है ही, तो अगर हम इस तरह से माने तो इसके भी दो हो गए, इसके भी दो हो गए, इसके भी दो हो गए, इसके भी दो हो गए और इसके भी दो हो गए, हो गए ना। चलिए आगे चलते हैं। ऐसे आपका यह हम पढ़ चुके हैं, नासिका भी मैंने आपको और बता दिया है। कंठ तालु, कंठोष्ठ, दंतोष्ठ, जिह्वा मूल्य और ये उरह, अभी मैं आपको इनको डिटेल में पढ़ा चुकी हूँ। चलिए आगे, और देखिए इसमें भी पांच अभी हमने पढ़ लिए जिनके दो उच्चारण स्थल होते हैं, 1 2 3 4 और 5 ये है जिनके भी दो उच्चारण स्थल होते हैं। दो कैसे, एक कंठ है और एक तालु है, एक कंठ है, एक ओष्ठ है, एक दंत और एक ओष्ठ है। तो इस तरह से हम ये कह सकते हैं कि टोटल कितने वर्ण हो गए, 10 वर्ण ऐसे हो गए जिनके की दो उच्चारण स्थल होते हैं। यदि ऐसे पूछा जाए कि दो उच्चारण स्थल वाले वर्ण कितने होते हैं तो 10 होते हैं। ठीक है, ये एक फैक्ट यहाँ पर मैंने आपको और बता दिया है। अब थोड़ा सा हम प्रश्नों को सॉल्व कर लेते हैं। ये प्रश्न वही हैं जो अभी हमने उच्चारण स्थल में से लिए हैं, जो हमने स्टार्टिंग में आपको दिए थे Grade में कि कैसे प्रश्न पिछली परीक्षाओं में पूछे गए, ये अभी वो नहीं है क्योंकि अभी हमारा टॉपिक पूरा नहीं हुआ है। तो फटाफट से फिल इन the blanks भर दीजिए। अकुह विसर्जनीय नाम क्या आ जाएगा, कंठ। ठीक है, फिर ईचो यशा नाम क्या होगा, अभी अभी हमने बताया, ई चू, चू से यहाँ पर क्या आ जाएगा, चवर्ग, यह और श। ईचो यशा नाम तालु, यानी यदि आपको सूत्र याद है तो आप ऐसे प्रश्न बहुत आसानी से कर लेंगे। ऋतु रशा नाम मूर्धा, मूर्धा इसका आंसर हो गया। अगला प्रश्न देखते हैं हमारा, ऋतु लसा नाम क्या होगा, सूत्र याद करिए, ऋतु लसा नाम दंता। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा दोस्तों, दंता हो जाएगा। अगला प्रश्न, उपुब्ध मानिया नाम, उ पवर्ग और उपदमानीय, इसका क्या होता है? ओष्ठ। ओष्ठ होता है, भी हमने पढ़ा था, तो क्या हो जाएगा? ओष्ठौ। ओष्ठौ क्यों? क्योंकि एक ऊपर का एक नीचे का। अनुनासिक वर्णानाम उच्चारण स्थानम अस्ति। अनुनासिक यमंगणनम नासिका च, तो क्या हो जाएगा? नासिका, इसका उदाहरण, ये उसका उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न हम देखते हैं, अवर्णस्य उच्चारण स्थानम वर्ण अस्ति। अवर्णस्य, ए यानी ए किससे मिलकर बना है? ए किससे मिलकर बना है? ए और ई से। तो ए जो ए वर्ण है इसका उच्चारण स्थल क्या हो जाएगा? इसका क्या है? कंठ, और इसका क्या है? तालु। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? कंठ तालु। ए दई तो कंठ तालु, ये इसका सूत्र है। ई वर्णस्य उच्चारण स्थानम किम। अब देखिए पहले जो प्रश्न थे वो तो मैंने सीधे सीधे सूत्र देकर पूछे थे। अब यहाँ पर ये जो प्रश्न पूछा गया है कैसा है? पर्टिकुलर एक वर्ण उठा लिया गया है, अब आपको उसका बताना हुआ तो आपको सूत्र याद है तो वो तो आप कर देंगे, वो तो बहुत सिंपल सी थी, क्योंकि हम क्या चलते हैं, सरल से कठिन की तरफ चलते हैं, तो सरल तो हो गया थोड़ा सा। अब बीच बीच में से वर्ण उठा लिए गए हैं, तो बताइए ई वर्ण का उच्चारण क्या होगा? तो भी आपको सूत्र याद होना जरूरी है। ईचु ऐसा नाम तालु, ई कहाँ से उठाया गया है? ईचु ऐसा नाम तालु से उठाया गया है, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? तालु। अगला है श वर्णस्य उच्चारण स्थानम किम। तो श किसमें आता है? ऋतु नसानाम दंता में आता है क्या? नहीं आता, बिल्कुल नहीं आता, क्योंकि ये वाला स तो क्या होता है? दंत्य होता है। और ऋतु रसाना मूर्धा में भी श आता है, लेकिन ये वाला श तो क्या होता है? मूर्धन्य होता है, मूर्धा हो जाएगा। तो फिर ईचु यशा नाम तालु, इसमें श आता है और ये तालव्य होता है। तो हमारा प्रश्न यही है, तो हमारा उत्तर क्या हो जाएगा? तालु। चले दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए अगला है क वर्णस्य उच्चारण स्थानम अस्ति। लेकिन दोस्तों यहाँ पर ध्यान देने की बात यह है कि क वर्ण से पहले एक चिन्ह लगाया गया है। अगर आप इस चिन्ह को ध्यान से नहीं देखेंगे तो आप उत्तर गलत कर देंगे। तब हमारा उत्तर क्या हो जाएगा? क वर्ण किसमें आएगा? कंठ में। अकुह विसर्जनीय नाम कंठा आएगा कि नहीं आएगा? लेकिन अगर ये निशान पहले है आधे विसर्ग के समान, तो और क और ख से पहले, तो वह क्या कहलाता है? जिह्वा मूल्य। तो यहाँ पर क को पूछा गया है कब? जब उसके पहले आधा विसर्ग है, तो हमारा उत्तर क्या हो जाएगा? जिह्वा मूलम। यानी हमें क्या करना है? हमारे मस्तिष्क पर थोड़ा सा जोर डालना है और प्रश्न को बहुत ध्यान से पढ़ना है। अगला है प वर्ण से, as it is same situation, लेकिन यहाँ पर यह है कि आंसर दोनों सिचुएशंस में आपका सेम ही रहेगा। तो हमारा उत्तर इसमें क्या हो जाएगा? ओष्ठ, उपउब्धमानियम ओष्टौ। अगला हमारा प्रश्न है विसर्गस्य उच्चारण स्थानम अस्ति। विसर्ग का उच्चारण स्थल क्या है? उच्चारण स्थान विसर्ग का, जाहिर सी बात है जैसा कि मैंने आपको बताया था कि यदि खाली विसर्ग का पूछा जाए तो क्या आ जाएगा?
कंठ। लेकिन यदि कोई पद देकर पूछा जाए तो वहां पर आपको ये देखना होगा कि विसर्ग किस वर्ण के बाद लगा हुआ है और उस वर्ण में कौन सा स्वर है। तो उस जिस स्वर के आगे और जिस स्वर का जो उच्चारण स्थल होगा, ए का, ई का, उ का, तो उसके अनुसार ही आपका क्या लगेगा, विसर्ग का उच्चारण स्थल लगेगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, ठकारस्य उच्चारण स्थानम किम। ठकार, अब ठकार किसमें आएगा? ठकार किसमें आएगा? ट वर्ग में, ट ठ ड ढ ण। और ट वर्ग का सूत्र क्या होगा? रीटु रषाणाम मूर्धा, मूर्धा से उच्चारित होगा कौन सा? ट वर्ग। तो हमारा उत्तर इसमें क्या हो जाएगा? हम ए ऑप्शन के साथ यहाँ पर जाएंगे। ए ऑप्शन हमारा क्या है? मूर्धा। अगला हमारा प्रश्न है, ऐ वर्णस्य उच्चारण स्थानम किम अस्ति। ऐ, पहले हमने ए पूछ लिया था, ए पूछ लिया था, अब हम किसको पूछ रहे हैं? ऐ की बात कर रहे हैं। तो ऐ भी किसमें आएगा? क्योंकि दोनों का सूत्र एक ही है। कौन सा है? कौन सा है बताइए जल्दी से। ए दौतो, बताइए आगे, कंठ तालु, और ओ दौतो हो कंठोष्टम। तो हमारा उत्तर इसमें क्या हो जाएगा? कंठ तालु। ए और ऐ दोनों का उच्चारण स्थल क्या होगा? कंठ तालु। और औ, औ दौतो हो अभी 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 बताया था, तो क्या हो जाएगा? ए और उ यानी कंठ और ओष्ठ, तो मिलकर क्या हो जाएगा? कंठ ओष्टम। अगला प्रश्न हम देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, ओष्ठौ कस्य उच्चारण स्थानम भवति। ओष्ठ किसका उच्चारण होता है, उच्चारण स्थान होता है? त वर्ग का होता है क्या? नहीं होता भाई। त वर्ग का तो क्या होता है? ऋतु लसानाम दंता, दंत होता है। क वर्ग से, क वर्ग का होता है क्या? नहीं। अकुह विसर्जनीय नाम कंठ, इसका तो कंठ होता है। तो प वर्ग से, प वर्ग का होता है क्या? उपुब्धमान्याम ओष्ठौ, हाँ जी, प वर्ग का होता है। तो हम किस ऑप्शन के साथ जाएंगे इसमें? हम सी ऑप्शन के साथ इसमें जाएंगे। अगला प्रश्न है, उकारस्य उच्चारण स्थानम किम अस्ति। देखिए क्या है ये प्रश्न। अब देखिए इसमें भी उ का जो है उत्तर क्या होगा? ओष्ठौ। लेकिन यहाँ पर देने का मकसद सिर्फ इतना सही है कि इस ढंग से पूछ लिया जाए चाहे इस ढंग से, क्योंकि कई बार हम सोचते हैं अरे ओष्ठ तो ऊपर में आ गया तो अब इसका उत्तर ओष्ठ थोड़ी होगा, लेकिन ऐसा भी हो सकता है, थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए दिया गया है। लेकिन उत्तर कौन सा होगा इसका? हम बी ऑप्शन के साथ जाएंगे और बी ऑप्शन हमारा कौन सा होगा? ओष्ठ होगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। कल यानी आगे हम हमारी कक्षा में फिर मिलेंगे प्रयत्न के साथ। अभी हमारा टॉपिक पूरा नहीं हुआ है, आज हमने सिर्फ उच्चारण स्थल पढ़े हैं और आगे की कक्षा में हम प्रयत्न पढ़ेंगे। उच्चारण स्थल और प्रयत्न दोनों को पढ़ने के बाद पिछली परीक्षाओं में आए गए प्रश्नों को हम एक साथ सॉल्व करेंगे। तो तब तक के लिए धन्यवाद। मुझे आज्ञा दीजिए Parishkar से मैं नमिता, धन्यवाद।